Welcome to first class of June current affairs for prelims 2021। Police reforms bar bar news में आते रहे, जैसे तमिलनाडु में Custodial violence की वजह से दो लोगों की डेथ हो गई। उसके बाद हाथरस में जिस हिसाब से यूपी पुलिस ने केस को हैंडल किया, उससे पहले विकास दुबे किलिंग्स, एनकाउंटर्स। तो पुलिस रिफॉर्म पे Prelims में क्वेश्चन कैसे आएगा? कुछ कमिटीज़ के नाम दे दिए जाएंगे और आपको बताना होगा इनमें से कौन-कौन सी committees were on the topic of police reforms. तो जैसे ये सारे ऑप्शन सही हैं, Madras torture commission 1854, Fraser commission 1902, independence के बाद Gorey committee, Ribeiro committee, Padmanabhaiah, Malimath, Soli Sorabjee and 2006 में सुप्रीम कोर्ट की ruling in the Prakash Singh case. मेरे ख्याल से इतना सफिशिएंट है। कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ इन कमिटीज़ के बारे में शॉर्ट में, चाहो तो इग्नोर भी कर सकते हो Prelims के लिए। मद्रास टॉर्चर कमीशन 1854 क्यों लाया गया था? किसान अगर टाइम से टैक्स नहीं पे करता था तो collectors used to torture him. It was a serious thing. Hence Gajalu Lakshmi Nar Lakshmi Narasu Chetty he asked, उन्होंने एक ब्रिटिश एमपी से रिक्वेस्ट करी, बात करी कि he should raise this matter in the British Parliament. तो जो ब्रिटिश एमपी थे एच डी सेमोर, उन्होंने इस इशू को रेज किया ब्रिटिश पार्लियामेंट में, इसीलिए सर चार्ल्स वुड ने ये कमीशन बिठाया to look into this matter of police excesses. 1902 में लॉर्ड कर्जन ने एक कमीशन बिठाया, फ्रेजर कमीशन। इस कमीशन ने क्या-क्या चीज़ें रिकमेंड करी, सारी चीज़ें लर्न करने की जरूरत नहीं है, बट हाँ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था that it recommended appointment of Indians at officer level in the police. इससे पहले most of the Indians were just constables. Gorey committee 1971, it focused on police training. Ribeiro committee to review National Police Commission 1977, इसने जो रिकमेंडेशंस दी थी वो कितनी इंप्लीमेंट हुई, कितनी नहीं इंप्लीमेंट हुई, उन सब चीज़ों को रिव्यू करने के लिए रिबेरियो कमेटी बनाई गई थी सुप्रीम कोर्ट के कहने पे। इन द ईयर 2000 पद्मनाभैया कमेटी बनाई गई। इसका मेन फोकस था on politicisation and criminalisation of police, क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है कि पुलिस, देखो नॉर्मली पुलिस का काम होता है अपराधियों को पकड़ना, ठीक है, क्राइम को कंट्रोल करना। लेकिन जब क्रिमिनल्स ही पॉलिटिशियंस बन जाते हैं तो फिर क्रिमिनल्स पुलिस को कंट्रोल करते हैं, ठीक है, which is a very common thing in India. तो यही politicisation and criminalisation of police पे फोकस था इस कमेटी का। 2001 में मालीमथ कमेटी, इसका फोकस था क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पे। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के तीन मेन कंपोनेंट्स होते हैं। पहले होती है पुलिस, पुलिस सारी इन्वेस्टिगेशन करती है, उस इन्वेस्टिगेशन के बेसिस पे कोर्ट में केस चलता है एंड अगर सज़ा हो जाए तो बंदे को कहाँ भेजा जाता है? प्रिजन में। अब प्रिजन में भी फोकस रहता है कि जब भी वो प्रिजन से बाहर आएगा तो he should be a reformed person. तो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में इन सब चीज़ों पे फोकस किया जाता है। 2005 में सोली सोराबजी कमेटी बनाई गई to draft model police act. जो Custodial टॉर्चर होता है, ठीक है, टॉर्चर के खिलाफ एक यूएन कन्वेंशन है, UN convention against torture. India ने इसको साइन तो बहुत पहले कर लिया था, लेकिन हमने अभी तक इसको रेटिफाई नहीं किया है। ऑनलाइन डिस्प्यूट Resolution क्या होता है? It is nothing but online equivalent of ADR. देखो, कोई डिस्प्यूट हो जाए तो कैसे सॉल्व किया जाता है? या तो नॉर्मल कोर्ट्स में जाओगे या फिर ऑल्टरनेट डिस्प्यूट Resolution में। ऑल्टरनेट डिस्प्यूट Resolution मतलब जैसे आर्बिट्रेशन, कंसिलिएशन, मीडिएशन, वो सब चीज़ें। तो अगर हम देखें कि कोर्ट्स, आपको फिजिकली कोर्ट में ना जाना पड़े, सारी कोर्ट की हियरिंग ऑनलाइन हो जाए, तो उसके लिए गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है virtual courts, v courts dot G O V dot in, virtual courts. उसी तरह से अगर हम एडीआर वाली चीज़ भी ऑनलाइन करने की कोशिश करें तो उसको हम बोलेंगे ODR, online dispute resolution. ADR का क्या मतलब होता है? To solve conflicts outside ordinary law courts, ठीक है, कोर्ट में ना जाके बाहर आपने फैसला कर लिया थ्रू आर्बिट्रेशन, मीडिएशन, कंसिलिएशन। ऐसे जैसे आर्बिट्रेशन में क्या होता है? आर्बिट्रेशन में देखो नॉर्मल कोर्ट में क्या है, ये पार्टी वन है, ये पार्टी टू है, बीच में एक जज बैठा है। तो नॉर्मल कोर्ट में जज अपने बाइंडिंग ऑर्डर्स देता है, जज जो फैसला सुना दे वो दोनों पार्टीज को मानना पड़ता है, चॉइस नहीं है, ठीक है। अपील करना चाहो अलग बात है, बट जो ऑर्डर मिले वो तो फॉलो करने हैं, राइट। अपील है तो that's a different thing, but you can't refuse, you can't say कि नहीं मैं जज की बात नहीं मानूँगा। तो सेम चीज़ अगर आप कोर्ट से बाहर करो, आपने एक आर्बिट्रेशन पैनल बिठा दिया है उसकी अगर आप बात मान रहे हो तो that is basically arbitration होता है। ये कब यूज़ है इसका? जैसे बड़ी बड़ी कंपनीज में डीलिंग्स होती हैं, जब भी कोई बड़ी कंपनीज आपस में को, कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करती हैं तो जनरली उसमें क्लॉज होता है कि अगर इस कॉन्ट्रैक्ट के दौरान, इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कोई हमें डिस्प्यूट होता है तो हम नॉर्मल कोर्ट में नहीं जाएंगे, because normal court में जाने का मतलब है कई साल लग जाते हैं। उससे बेटर लिखा होता है कि आ, कोई पर्टिकुलर आर्बिट्रेशन पैनल होगा, ठीक है, वहाँ पे जाएंगे एंड उसका फैसला दोनों पार्टीज मान लेंगी। उससे क्या होता है, जस्टिस काफ़ी जल्दी मिल जाता है। मेनली आर्बिट्रेशन में जो बंदा बैठा होता है ना, जनरली he is a retired जज, लेकिन उसकी स्पेशलिटी होती है, स्पेशलिटी होती है जैसे कमर्शियल मैटर्स में, टैक्सेशन मैटर्स में, ऐसी चीज़ों में, तो इसलिए फैसला काफ़ी जल्दी आ जाता है यहाँ से। दूसरा तरीका होता है एडीआर का, कंसिलिएशन। इसमें जो मिडिल पर्सन है, न्यूट्रल पर्सन है, वो ऑर्डर्स तो देगा but the orders are not binding, orders are not binding on the parties, ठीक। तीसरा होता है मीडिएशन। मीडिएशन में जो मिडिल पार्टी है, न्यूट्रल पार्टी, ये कोई फैसला नहीं सुनाती। इस न्यूट्रल पार्टी का मेन एम ये है कि दोनों पार्टीज आपस में आएं एंड बातचीत करें ताकि कुछ सोल्यूशन निकले, ठीक है। जैसे मान लो आप ऐसे अज्यूम कर लो इस थर्ड वाले केस को, जैसे दो कंट्रीज के बीच में लड़ाई हो रही है, डिस्प्यूट चल रहा है, तो यूएसए बिग ब्रदर बन के बीच में आता है, कहता है आओ मैं तुम्हारा फैसला करवाता हूँ। तो यूएसए कोई उनको फोर्स नहीं करेगा किसी चीज़ के लिए, जनरली कोई फोर्स नहीं करेगा, बट वो सेटलमेंट करवा देता है आपस में। तो उससे यूएसए को भी अच्छा नाम मिल जाता है कि हाँ भी मेरी चलती है देश दुनिया में, उस टाइप से। So you can think it that way. तो आपको Prelims के लिए इतना ध्यान रखना है बस सिंपल सा कि आर्बिट्रेशन, कंसिलिएशन, मीडिएशन तीनों में ब्रॉड डिफरेंस क्या होता है। मैच the following की तरह आ सकता है या करेक्ट स्टेटमेंट में आएगा कि आर्बिट्रेशन की स्टेटमेंट में दे देंगे कि the orders are not binding, ठीक है, या कंसिलिएशन में कह देंगे the orders are binding. तो बस आपको ये डिफरेंस ध्यान रखना है। दूसरा आपको ध्यान रखना है कि ओडीआर क्या होता है। ODR is nothing but online equivalent of ADR. Civil services board, ये न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि पंजाब में गवर्नमेंट ने Civil Service Board बनाया एंड ऑब्वियसली कई पॉलिटिशियंस ने उसके खिलाफ प्रोटेस्ट किया। तो 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेंटर में, स्टेट्स में एंड यूटीज में Civil Service Board होना चाहिए। इसका मेन एम ये होता है कि जो भी कोई ब्यूरोक्रेट है उसको कहीं पे पोस्टिंग मिलती है तो एटलीस्ट दो साल के लिए उसको वहाँ पे रहने देना चाहिए, फ्रीक्वेंट ट्रांसफ़र नहीं होनी चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर किसी ब्यूरोक्रेट की किसी पॉलिटिशियन के साथ नहीं बन रही तो वो पॉलिटिशियन उसका ट्रांसफ़र करवा देता है, है ना। तो फिर इसलिए एक फिक्स टेन्योर होना चाहिए मिनिमम टू इयर्स का। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जो ट्रांसफ़र आप कर रहे हो किसी भी ब्यूरोक्रेट का, वो पॉलिटिशियंस के हाथ में नहीं होना चाहिए।
वो खुद ब्यूरोक्रेट्स के हाथ में होना चाहिए। ये मेन आइडिया है Civil Service Board का कि सिविल सर्वेंट्स की ट्रांसफर के लिए आपने एक बोर्ड बना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेंटर, स्टेट्स और यूटीज में एक एक Civil Service Board होना चाहिए। सेंट्रल गवर्नमेंट ने Civil Service Board बना दिया, कई स्टेट्स ने भी बनाया लेकिन सबने नहीं बनाया। ठीक है, जो पंजाब ने बनाया है वो Punjab is a twentieth state, तो अभी भी करीब आठ स्टेट्स हैं जिनमें नहीं है Civil Service Board. आपको याद ये रखना है कि who heads the Civil Service Board. Centre में the Civil Service Board is headed by cabinet secretary, states में it is headed by chief secretary of the state. Previous year question देख लेते हैं। Prelims 2015 में क्वेश्चन आया था, the executive power of the union is vested in prime minister नहीं है, executive power is vested in the president. ठीक है, प्रैक्टिकली देखा जाए तो हाँ ठीक है, प्राइम मिनिस्टर की चलती है इंडिया में, बट थियोरेटिकली टेक्निकली अगर आपको देखना है, ठीक है, सेंटेंस लिखना है तो आपको लिखना चाहिए यहाँ पे प्रेसिडेंट आना चाहिए। Executive power lies in the president of India. तो पहली स्टेटमेंट गलत हो गई। दूसरी स्टेटमेंट है PM is the ex officio chairman of Civil Service Board. नहीं, Civil Service Board का ex officio chairperson is cabinet secretary. तो दोनों स्टेटमेंट गलत हो गई। एक्स ऑफिशियो मतलब, एक्स ऑफिशियो मतलब कि जो भी पीएम है वो अपने आप इसका चेयरमैन बन जाए। जैसे स्टेटमेंट गलत है वैसे तो, ठीक है ना, यहाँ पे इसकी जगह आएगा कैबिनेट सेक्रेटरी। तो whoever, whoever is a cabinet secretary वो ऑटोमेटिकली Civil Service Board का चेयरमैन बन जाएगा। तो that is the meaning of ex officio. अब देखो 2015 में मेन मुद्दा क्या था इस क्वेश्चन का, पॉइंट नंबर वन सबको पता होता है, पॉइंट नंबर टू लोगों को नहीं पता होता। तो यहाँ पे क्या फोकस था UPSC का, कैबिनेट सेक्रेटरी के ऊपर कि who heads the Civil Service Board. अगर आपने Prelims 2015 का क्वेश्चन पेपर देखा, एनालिसिस किया एंड आपने देखा पॉइंट नंबर टू में Civil Service Board लिखा है, तो ऑब्वियसली आप थोड़ी सी रिसर्च करोगे कि भी ये Civil Service Board क्या चीज़ होती है। तो अगले ही साल UPSC ने इसी पे फोकस किया। Civil Service Board का हेड कौन होता है? Chief secretary. तो चीफ सेक्रेटरी पे अगले साल क्वेश्चन आ गया। पहली स्टेटमेंट थी chief secretary in a state is appointed by governor of that state. नहीं, चीफ सेक्रेटरी बस एक ब्यूरोक्रेट है। सी, जो सीएम होता है, चीफ मिनिस्टर, वो जिस मर्जी को चाहे बना सकता है चीफ सेक्रेटरी। ठीक है, तो फिर पहली स्टेटमेंट गलत हो गई।
ठीक है, chief secretary in a state is appointed by chief minister होना चाहिए। दूसरी स्टेटमेंट है the chief secretary in a state has fixed tenure. गलत, क्योंकि हमने 2015 में क्या देखा, 2015 में हमने देखा कि एक Civil Service Board है, हर स्टेट में एक Civil Service Board होना चाहिए which is headed by chief secretary. इसका पर्पस ये है कि ब्यूरोक्रेट्स को फिक्स्ड टेन्योर मिले, ब्यूरोक्रेट्स को दो साल का टेन्योर मिले। लेकिन ये तो नहीं कहा ना हमने कि चीफ सेक्रेटरी का खुद का फिक्स्ड टेन्योर होना चाहिए, वो तो नहीं कहा ना। तो वही सेंटेंस यहाँ पे है, chief secretary in a state has fixed tenure, no, he does not have fixed tenure. Chief minister जब चाहे चीफ सेक्रेटरी को बदल सकता है। तो यहाँ पे भी both the statements are wrong. Central Administrative Tribunal, recently CAT की एटीन्थ बेंच बनाई गई थी for Jammu and Kashmir and Ladakh. Background क्या है? ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में ट्राइब्यूनल्स का जिक्र नहीं है, ठीक है। जब फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट आया तो उसमें एक नया पार्ट ऐड किया गया कॉन्स्टिट्यूशन में ट्राइब्यूनल्स नाम से। इस पार्ट में, कॉन्स्टिट्यूशन के एक नए पार्ट में सिर्फ दो आर्टिकल्स हैं, 323A एंड 323B। 1985 में पार्लियामेंट ने एक कानून बनाया, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ, लेकिन लॉ बना था 1985 में। लॉ का नाम था एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स एक्ट 1985। इस एक्ट के अंडर गवर्नमेंट ने कैट और सैट बनाया, ठीक है। तो कैट और सैट क्या है? कैट हो गया Central Administrative Administrative Tribunal और सैट हो गया State Administrative Tribunal, ठीक है। कंफ्यूज UPSC आपको कहां पे करेगा? वो ये बोलेगा कि जो सैट है, देखो कैट हो गया सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए और सैट हो गया स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए। तो आपको ऐसा बोला जाएगा कि क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए है कैट, इसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टैब्लिश किया और सैट को स्टेट गवर्नमेंट ने, जबकि ऐसा नहीं है, ठीक है। देखो यहाँ पर जो दो आर्टिकल्स थे वो ये हैं कि 323A के अंडर जो ट्राइब्यूनल बनाया जाएगा it will be only for service matters of employees, ठीक है। आपके सर्विस में कोई इशू आता है, कोई डिस्प्यूट होता है, तो आप सीधा कैट या सैट में जाओ। लेकिन दोनों को ही, कैट और सैट को सिर्फ पार्लियामेंट ने बनाया है। SAT is for state government employees, लेकिन तब भी बनाया पार्लियामेंट ने। और एक दूसरी बात, अगर कोई बंदा सैट में केस हार गया तो ये नहीं है कि वो कैट में चला जाएगा, क्योंकि ये अलग अलग हैं बिल्कुल। You can't say कि कैट is above set, नहीं।
सैट सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए है, कैट सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए है, ठीक है। तो स्टेट गवर्नमेंट का जो एम्प्लॉय है वो कैट में नहीं आ सकता अपील लेके या कुछ, तो यहाँ पे कोई हायरार्की नहीं है, मतलब कि CAT is not above SAT, ऐसा नहीं है कि ये नीचे वो ऊपर, तो यहाँ पे कोई हायरार्की नहीं है। 323 बी किस चीज़ के लिए है कि आपको ट्राइब्यूनल बनाना है बाकी सारे मैटर्स के लिए, टैक्सेशन के लिए, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट के लिए, टेनेंसी के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है। सर्विस मैटर को छोड़ के किसी भी चीज़ के लिए आपको ट्राइब्यूनल क्रिएट करना है तो वो आप कर सकते हो, पार्लियामेंट भी क्रिएट कर सकती है, स्टेट गवर्नमेंट्स भी क्रिएट को क्रिएट कर सकती हैं। और यहाँ पे हायरार्की हो सकती है कि आप एक ट्राइब्यूनल में गए, ये एक ट्राइब्यूनल था, यहाँ पे गए, केस हार गए, तो उसके ऊपर वाले ट्राइब्यूनल में चले गए, फिर ये होता है अपीलेट ट्राइब्यूनल, अपील करने वाला अपीलेट ट्राइब्यूनल, ठीक है। तो यहाँ पे हायरार्की हो सकती है, लेकिन 323 ए के अंडर नहीं होती। तो आपको मेन चीज़ क्या ध्यान रखनी है कि जो सैट है, CAT is not above SAT, SAT is only for state government employees, वो लोग उसमें नहीं आ सकते। एंड सैट को बनाया है पार्लियामेंट ने। ट्राइब्यूनल्स का मेन पर्पस क्या होता है? Tribunals are quasi judicial body. Quasi मतलब फॉल्स, पार्शियल, तो यानी कि ये कोर्ट जैसी पावर्स होती हैं, they are quasi judicial, they are partially judicial. Court जैसी पावर होती है इनके पास, लेकिन ये कोर्ट नहीं होते हैं। पर्पस क्या था ट्राइब्यूनल बनाने का? Speedy and specialised justice. जैसे सर्विस मैटर्स हैं किसी के, या मान लो टैक्सेशन, मान लो कोई टैक्सेशन इशू है, नॉर्मल कोर्ट में जाओगे तो बहुत टाइम लगेगा, पहली बात तो ये, ठीक है। और जब पैसे की बात होती है तो पैसे पे इंटरेस्ट चढ़ता रहता है हमेशा, तो आपको जल्दी फैसला चाहिए। दूसरी बात, टैक्सेशन मैटर्स काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, जज किस बेसिस पे फैसला लेगा, जज के पास भी स्पेशलाइजेशन होनी चाहिए ना, तो इसीलिए हमने अलग से ट्राइब्यूनल्स बनाए, टैक्सेशन के लिए अलग, सर्विस मैटर के लिए अलग, इंडस्ट्रीज के लिए अलग, उन तर, उस तरह से। तो ये पर्पस होता है ट्राइब्यूनल्स का, speedy and specialised justice. They follow the principles of natural justice. यहाँ पे कोर्ट की तरह आपको वो नहीं करना कि एविडेंस लाओ, एविडेंस के हिसाब से सारी चीज़ें काम कर रही हैं, ठीक है। यहाँ पे प्रोसीजर थोड़ा फ्लेक्सिबल होता है। और दो आर्टिकल मैंने आपको बता दिए, 323 ए एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स के लिए है, यानी कैट और सैट के अंदर बनाए गए हैं, एंड 323 बी बाकी सारे मैटर्स के लिए है, जैसे टैक्सेशन वगैरह। तो आपको एग्जाम के लिए क्या ध्यान रखना है, कैट और सैट में डिफरेंस, ठीक है। कैट को बनाया गया था 1985 में, इसकी प्रिंसिपल बेंच दिल्ली में है, टोटल बेंचेस अब 18 हो गई हैं, जैसा हमने ऊपर न्यूज़ में बताया। CAT has original jurisdiction in service matters of civil post under the centre.
ठीक है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज़ हैं उन पे वो लोग कैट में जा सकते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जो एम्प्लॉयज़ हैं या पार्लियामेंट के जो एम्प्लॉयज़ हैं, स्टाफ है, they can not go to CAT, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक, और यहाँ पे हम बोल रहे हैं सिविल पोस्ट अंडर सेंटर, तो जो आर्म्ड फोर्सेस के लोग हैं, आर्म्ड फोर्सेस के लोग कैट में नहीं जा सकते। ठीक है, उनके लिए अलग ट्राइब्यूनल होता है। CAT is a multi member body, इसमें अराउंड 65 मेंबर्स होते हैं। Some of the members are judicial members, some are administrative. Appointment कौन करता है मेंबर्स की? President of India. पाँच साल का टेन्योर होता है। रिटायरमेंट एज मेंबर्स के लिए 62 एंड चेयरपर्सन के लिए 65। कैट से अपील कहाँ पे जाएगी? हाई कोर्ट में। यहाँ पे UPSC बोल देगा कि कैट से appeal goes to Supreme Court, नहीं, अपील पहले हाई कोर्ट में जाएगी, हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट में। सैट, सैट को स्टेट्स ने बनाया? नहीं। सब स्टेट्स के पास सैट है? नहीं। ठीक है, सारे स्टेट्स के लिए सैट नहीं बनाया गया। अ, जैसे कैट है, ठीक है, तो जैसे कैट क्या था? CAT is a statutory body. Constitution में जो अमेंडमेंट किया गया था 1976 में, उसमें हमने आर्टिकल्स तो इंसर्ट करे थे, बट हमने कोई कैट नहीं बनाया था। कैट बना था 1985 में। उसी तरह जो सैट है, सैट भी इस कानून के अंदर बनाया जाता है, Administrative Tribunal एक्ट। तो यानी कि CAT and SAT both are statutory bodies, they are not constitutional bodies. SAT also has original jurisdiction in service matters of state government employees. State government के एम्प्लॉइज हैं वो सीधा सैट में जा सकते हैं, तो यानी कि SAT has original jurisdiction and इसके मेंबर्स को भी प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं। कई लोगों को कंफ्यूजन रहता है ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन और एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन में। ओरिजिनल मतलब सीधा सीधा किसी केस को हियर करना। भाई आपको कोई डिस्प्यूट है, आपको किसी से कोई लड़ाई है, कुछ है, आपको कोर्ट में जाना है, तो क्या आप सीधा सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो? सपोज जा सकते हो, सपोज, तो उस केस में कहेंगे yes, Supreme Court has original jurisdiction. अगर आप सीधा सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकते, हाई कोर्ट में भी अलाउड नहीं है सपोज किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए जाना, तो आप जिस कोर्ट में जा रहे हो उस कोर्ट के लिए कहेंगे that court has original jurisdiction. वहाँ से केस हार गए तो फिर ऊपर अपील करके गए हाई कोर्ट में, ठीक है। तो फिर ये हो गया ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन कि आपने जिस कोर्ट में, जहाँ पे आपने पहले अर्जी दायर करी वहाँ पे। तो स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, उसको कोई दिक्कत अपनी सर्विस में, वो सीधा सैट में जा सकता है, तो SAT has original jurisdiction. Central government employee है, सीधा कैट में जा सकता है।
ठीक। दूसरा होता है एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन, कि कोई और कोर्ट उस डिस्प्यूट को सॉल्व नहीं कर सकता। जैसे इंटर गवर्नमेंट डिस्प्यूट्स होते हैं, जो फेडरल डिस्प्यूट्स होते हैं, फेडरल डिस्प्यूट्स कहाँ जाते हैं? सीधा सुप्रीम कोर्ट में। तो वहां पे सुप्रीम कोर्ट है एक्सक्लूसिव, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास ही ज्यूरिसडिक्शन है उस केस में। ठीक है, डिफरेंस दोनों में क्लियर हो गया। अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं, Prelims 2009 का। CAT was set up during prime ministership of Lal Bahadur Shastri. गलत। Lal Bahadur Shastri second prime minister of India, office में कब तक थे? 9 जून 1964 से 11 जनवरी 1966, 1964 से 1966। जबकि कैट कब बनाया गया था? 1985 में। ठीक। दूसरा, members of CAT are drawn from both judicial and administrative streams, बिल्कुल ठीक बात है। तो only option 2 is correct. Next is article 1 of Indian constitution. Supreme court में किसी ने एक अपील दायर करी थी, केस डाला था कि इंडिया का जो नाम है वो इंडिया हटा देना चाहिए, सिर्फ भारत रहना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि देखो Article 1 में लिखा है इंडिया that is Bharat, दोनों नाम दिए हुए हैं, आपको जो नाम लेना है आप लो, हम किसी को कुछ फोर्स नहीं कर रहे, कोई रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहे। लेकिन पेटिशनर ने कहा कि जो इंडिया नाम है वो हटा देना चाहिए, वो काट देना चाहिए, हमें सिर्फ भारत नाम रहना चाहिए। ये उसकी पिटीशन थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा बाय बाय, ठीक है, गवर्नमेंट को जाके बोलो हम इसमें कुछ नहीं कर रहे। तो Article 1 क्या है? Article 1 is India that is Bharat shall be a union of states. हमने यहाँ पे यूनियन वर्ड क्यों यूज किया था, फेडरेशन वर्ड क्यों नहीं यूज किया? Because India did not form as an agreement among states. देखो फेडरेशन पता है आइडियली कब होती है कि जैसे मान लो चार स्टेट्स हैं, चार स्टेट्स ने आपस में बोला कि यार unity in strength, strength in unity, ठीक है, आपस में मिलके काम करते हैं, एक देश बना लेते हैं, तो चारों को फायदा रहेगा, तो सब लोग आपस में अग्रीमेंट कर लेंगे, अग्रीमेंट करके एक देश बन गया, तो वो होती है प्रॉपर फेडरेशन। इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में हमने एक देश बनाया इंडिया, और एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए, एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए हमने इंडिया में स्टेट्स बना रखे हैं, ठीक है, तो इसलिए हमने यूनियन वर्ड यूज किया, ना कि फेडरेशन। दूसरा रीजन ये है कि states do not have the right to secede. Secede मतलब विड्रॉ।
कल को इंडिया में कोई भी स्टेट ये नहीं कह सकता कि मैं जा रहा हूँ, मैं अलग हो रहा हूँ, वो चीज़ नहीं कर सकता कोई भी स्टेट, ठीक है, क्योंकि अग्रीमेंट ही नहीं हुआ पहले कोई ऐसा, ठीक है। तो hence India is a union. दूसरा, इंडिया की टेरिटरी में क्या क्या आता है? स्टेट्स आते हैं, यूटीज आती हैं एंड कोई टेरिटरी जो हम फ्यूचर में एक्वायर करेंगे वो। एक बात ध्यान रखना, इंडिया में अभी 28 स्टेट्स हैं एंड 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। 8 कैसे? पहले 7 थी, ठीक है, उसके बाद जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख दो यूनियन टेरिटरीज बन गई तो 9 हो गई। लेकिन दादरा एंड नागर हवेली और दमन एंड दीव ये दो अलग अलग थी, दादरा एंड नागर हवेली एक और दमन एंड दीव दूसरी, इन दोनों को कंबाइन कर दिया गया तो फिर माइनस वन कर दो, तो अब कितनी हो गई? 8 यूनियन टेरिटरीज और स्टेट्स कितने हैं? 28। अब जैसे न्यूज़ थी कि इंडिया का नाम सिर्फ भारत होना चाहिए, सिर्फ भारत, तो आपको पता होना चाहिए कि इंडिया का नाम भारत क्यों पड़ा। अब इसके एक्चुअली दो वर्जन्स हैं, ठीक है। एक वर्जन तो ये है कि भरत कौन था? दुष्यंत और शकुंतला का बेटा, he was a son of Dushyant and Shakuntala, ऐसा महाभारत में कहा गया। कालिदास की Abhijnana Shakuntalam, the recognition of Shakuntala, इसमें भी कहा गया कि इनका बेटा था, राइट। दुष्यंत कौन था? Dushyant was the ancestor of ये जो कौरव्स एंड पांडव्स थे, ठीक है ना, उन दोनों के एंसेस्टर था दुष्यंत। एंड फिर दुष्यंत के बाद भरत और फिर नीचे ऐसे, ठीक। दूसरा वर्जन ये है कि Bharat was the son of Rishabhnath. Rishabhnath कौन थे? The first तीर्थंकार। ये कहाँ लिखा हुआ है कि हमारे देश का नाम जो भरत पड़ा, it was based on the name of son of Rishabhnath, ये लिखा है हमारे पुराणों में, विष्णु पुराण, वायु पुराण, अग्नि पुराण, बहुत सारे पुराण हैं, उनमें मैक्सिमम में ये चीज़ लिखी हुई है कि ऋषभनाथ के बेटे का नाम था भरत एंड उसके नाम पे हमारे देश का नाम पड़ा भरत। तो मेनली क्या था कि जो ऋषभनाथ है फर्स्ट तीर्थंकार, इनका एक बेटे का नाम था भरत, जिसके नाम पे हमारे देश का नाम पड़ा। एक और बेटे का नाम था, देखो ये आ, बाहुबली है ना। तो जो बाहुबली का स्टैचू है, हमने पढ़ा है ना कि कर्नाटका में श्रवण बेलागोला जो जगह है यहाँ पे, ठीक है, उस जगह पे एक स्टैचू बना हुआ है। आ, किसका, किस नाम से स्टैचू है ये? गोमतेश्वर। गोमतेश्वर स्टैचू की स्पेशलिटी क्या है? It is the tallest monolithic statue. एक सिंगल ग्रेनाइट रॉक था, उसको कार्व करके स्टैचू बनाया गया, ठीक है। किसने बनाया था ये? गंगा डायनेस्टी के मिनिस्टर थे चामुदार्य, उन्होंने बनाया था, ठीक है। तो फिर ऋषभनाथ के एक बेटा भरत, दूसरा बेटा बाहुबली। ये बाहुबली और भरत के नाम पे हमारे देश का नाम पड़ा भरत। अच्छा, ऋषभनाथ तो फर्स्ट तीर्थंकार थे ना, तो लास्ट कौन थे? ट्वेंटी फोर्थ महावीर। एंड उनसे पहले ट्वेंटी थर्ड कौन थे? पारसनाथ। ठीक, इंडिया के और भी कुछ नाम जैसे मेलुहा। इंडस वैली सिविलाइजेशन को मेसोपोटामिया के लोग मेलुहा नाम से कहते थे। आ, मनुस्मृति में लिखा है इंडिया का नाम क्या लिखा है? आर्यव्रत। और कई सारी वैदिक किताबों में हमारे देश का नाम लिखा है जम्बूद्वीप। एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं 1995 का। The word Hindu as reference to the people of Hind was first used by, सबसे पहले हिंदू वर्ड यहाँ के लोगों को डिस्क्राइब करने के लिए किसने यूज किया था? अरब्स ने। ठीक है, कैसे? अब नॉर्मली ये बात मानी जाती है कि देखो जो सिंधु नदी है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? सिंधु बोलते थे, लेकिन अरब्स ने उसको बोला, सिंधु को उन्होंने बोला हिंदू। ठीक है, सिंधु का बन गया हिंदू। एंड ग्रीक्स ने उस हिंदू को बोला इंदू। ठीक है ना, उस टाइम गूगल तो होता नहीं था कि तुम करेक्ट स्पेलिंग चेक कर लो, तो फिर वो बोलने वाली बात है और एक्सेंट में काफी डिफरेंस होता था। तो मेनली सिंधु का बना हिंदू, हिंदू का बना इंदू, और इंदू से बना इंडिया। ठीक है, तो इंडिया नाम कैसे आया? सिंधु, हिंदू, इंदू, इंडिया। कुछ हिस्टोरियंस ऐसा भी कहते हैं कि सिंधु से सीधा नाम पड़ा इंदू, ग्रीक्स ने बोला इसको इंदू, सिंधु को, एंड अरब्स ने ग्रीक्स से सीखा। जब अरब्स ने ग्रीक्स से इंदू सुना तो अरब्स ने बोला उसको हिंदू। ठीक है, दोनों ही बातें हैं, but this is more acceptable कि सिंधु, हिंदू, इंदू। तो ये हो गया previous year question. Next news is about OBC sub categorization. OBC sub categorization, इसके ऊपर रिसेंटली, मतलब एक्चुअली दो तीन साल पहले गवर्नमेंट ने कमीशन बैठाया था, जी रोहिणी कमीशन। ठीक है, अंडर आर्टिकल 340। तो आर्टिकल 340 क्या है? आर्टिकल 340 के under President of India can appoint a commission to investigate conditions of socially and educationally backward classes. ठीक है, ओबीसीज की इंडिया में क्या स्थिति है, क्या एजुकेशन लेवल है, ठीक है, उनकी, उनके इंटरेस्ट प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट को क्या स्टेप्स लेने चाहिए, उन सब चीज़ों के लिए President of India can appoint a commission. वो जो कमीशन होगा वो अपनी रिपोर्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को सबमिट करेगा and president will cause the report to be laid before the parliament. ठीक है, प्रेसिडेंट से वो रिपोर्ट जो है लोकसभा और राज्यसभा दोनों, दोनों के फ्लोर ऑफ द हाउस पे रखी जाएगी, उस पर डिस्कशन होगा।
इससे पहले भी इस आर्टिकल का यूज़ किया जा चुका है, जैसे 1953 में फर्स्ट बैकवर्ड क्लास कमीशन बनाया गया था अंडर काका कलेलकर। तो ये Prelims में क्वेश्चन ऐसे आ जाएगा कि first backward class commission was constituted under BP Mandal, ऐसे बोल देंगे, कंफ्यूज कर देंगे आपस में, तो ऐसे नहीं करना, ठीक है। First backward class commission Kaka Kalelkar, second backward class commission in 1979 under BP Mandal, जिसको हम फेमसली जानते हैं मंडल कमीशन। और अभी गवर्नमेंट ने बनाया है जी रोहिणी कमीशन, किस पर्पस से? For sub categorization of OBC. Sub categorization मतलब कि ओबीसीज में भी आप अलग अलग कैटेगरीज रख दो, ठीक है। इसका मोटिवेशन क्या था, गवर्नमेंट ने ऐसा क्यों कमीशन बिठाया? मोटिवेशन ये था कि कई ओबीसी कम्युनिटीज को रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं मिल रहा था। ओबीसीज के लिए 27% रिजर्वेशन होता है, लेकिन कई सारी ओबीसी कास्ट को रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं मिल पा रहा था। फॉर एग्जाम्पल देखो, अभी तो गवर्नमेंट ने जी रोहिणी कमीशन की टेन्योर बढ़ा दिया है, एक्सटेंड कर दिया है, बट अभी तक इस कमीशन ने कुछ फाइंडिंग्स करी हैं। वो फाइंडिंग्स क्या हैं? इस कमीशन ने कहा कि जो सेंट्रल लिस्ट ऑफ ओबीसी है, ठीक है, उसमें 2633 कास्ट हैं, 97% रिजर्वेशन का बेनिफिट जो 27% है, 27% सीट्स रिजर्व होती हैं, मान लो 100 सीटें हैं, 100 में से 27 सीट्स हैं ओबीसीज के लिए। अब उस 27 में से 97% बेनिफिट जो है ना, वो 25% ओबीसी कास्ट ले लेती हैं। और अंत में निकलता ये है कि 2633 में से आज भी 980 कास्ट ऐसी हैं जिनका जीरो रिप्रेजेंटेशन है, जिन्होंने इस 27% में से एक भी सीट नहीं ले पाए वो लोग, ठीक है। तो फिर इसीलिए गवर्नमेंट को ज़रूरी है कि वो ओबीसीज को सब कैटेगराइज करें ताकि इन लोगों को भी रिजर्वेशन का बेनिफिट मिल पाए। तो ऐसा होता क्यों है? कुछ ही कास्ट सारा बेनिफिट कैसे ले लेती है रिजर्वेशन का? उसका सिंपल सा फंडा ये होता है कि जिसके पास भी थोड़े से पैसे आ जाते हैं कोचिंग ले लेता है। ये बहुत प्रैक्टिकल सी चीज़ है, ठीक है ना। देखो ये कंसेप्ट क्या है कि जैसे ये है स्केड्यूल कास्ट, ये सारे स्केड्यूल कास्ट हैं। अब स्केड्यूल कास्ट में भी कुछ होंगे जिनका थोड़ा पैसा होगा, तो जैसे थोड़ा सा पैसा आया उस बंदे के पास, उसने पैसे से कोचिंग ली, अपने बच्चों को कोचिंग दिलाई, एंड उस कोचिंग की मदद से उसके बच्चों ने जो एस सी के लिए जो सीट रिजर्व्ड है उस सीट को उन्होंने ले लिया। नथिंग रॉन्ग, बिल्कुल ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम ये हुई कि अगर रिपीटेडली यही लोग जिनके पास पैसा है अगर वही उन सीट्स को क्लेम करे जा रहे हैं, तो जो एक्चुअली में गरीब एससी है वो कभी ऊपर आ ही नहीं पाएगा। ये चीज़ जब ओबीसीज में हो रही है तो उसके लिए गवर्नमेंट ने कमीशन बना दिया, ठीक है, सब कैटेगराइजेशन करने के लिए।
तो ये जो क्रीमी लेयर वाला कंसेप्ट होता है ना, इसलिए लाया जाता है कि जैसे ओबीसीज हैं, ओबीसीज में क्रीमी लेयर ने सारा बेनिफिट ले लिया, तो इसलिए गवर्नमेंट ने कहा कि नहीं, क्रीमी लेयर को रिजर्वेशन नहीं मिलनी चाहिए, है ना। तो क्रीमी लेयर को रिजर्वेशन नहीं मिलेगी, इसलिए सिर्फ इन ओबीसीज को मिलेगी। तो क्रीमी लेयर का कंसेप्ट है इसमें। जनरल कैटेगरी के लिए ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन मिलती है, तो ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन के थ्रू भी आप ये इंश्योर कर रहे हो कि जो गरीब जनरल कैटेगरी के लोग हैं उनको रिजर्वेशन मिल जाए। लेकिन एससी और एसटी में ये कंसेप्ट अप्लाई नहीं होता है, तो वहाँ पे ऊपर वाले लोग ही जो हैं वो रिपीटेडली इनको लेते रहते हैं सीट्स को। तो उसी इंस्पिरेशन से गवर्नमेंट ने ये कमीशन बनाया सब कैटेगराइजेशन के लिए। बैकग्राउंड ऑफ ओबीसी रिजर्वेशन, अब ठीक है, इस न्यूज़ से इंस्पायर होके क्या पता UPSC ओबीसी रिजर्वेशन के ऊपर कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट पूछ ले। तो सिंपल सा ब्रीफ बैकग्राउंड ये है कि 1979 में मंडल कमीशन बनाया गया। 1980 में मंडल कमीशन ने रिकमेंडेशन दी कि 27% सीट्स रिजर्व करी जाएं ओबीसीज के लिए। 1990 में नेशनल फ्रंट की गवर्नमेंट ने 15 अगस्त को इंडिपेंडेंस दिन, इंडिपेंडेंस डे वाले दिन अनाउंस किया पब्लिकली कि हाँ, हम जो हैं वो जो 10 साल पहले रिकमेंडेशन आई थी मंडल कमीशन की, हम उसको इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं। ठीक है, we will give 27% reservation in किस चीज़ में, एजुकेशन में नहीं, जॉब्स में। Central government and central PSUs में जॉब्स में हम 27% रिजर्वेशन देंगे ओबीसीज को। गवर्नमेंट ने 15 अगस्त को लाल किले से अनाउंसमेंट करी, प्राइम मिनिस्टर ने उस टाइम, एंड इंदिरा साहनी ने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल कर दिया। उन्होंने ये कहा कि ये जो कास्ट है, ठीक है, caste is not a reliable indicator of backwardness. उन्होंने ये कहा कि आप इकोनॉमिक बेसिस वगैरह पे दो रिजर्वेशन अगर देनी है, ठीक है, कास्ट के बेसिस पे caste is not reliable because her caste में कुछ ना कुछ रिच लोग होते हैं एंड वो रिच लोग जो हैं वो सारा बेनिफिट ले लेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने उस टाइम तो गवर्नमेंट के ऑर्डर पे स्टे लगा दिया कि भी रिजर्वेशन नहीं मिलेगी। दो तीन साल केस चला। 1992 में I think नवंबर में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि government is correct, government reservation दे सकती है, ठीक है। तो इंदिरा साहनी एक तरह से you can say कि केस हार गई। तो गवर्नमेंट ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा भी गवर्नमेंट अपना रिजर्वेशन लाए, कोई इशू नहीं है, लेकिन आप प्लीज़ क्रीमी लेयर को रिजर्वेशन मत दो, ठीक है। तो ओबीसी में जो रिच लोग हैं उनको रिजर्वेशन नहीं मिलती, गरीब ओबीसी को रिजर्वेशन मिलती है, ठीक। अब बात इसमें फिर ये भी रही कि आपने जॉब्स में रिजर्वेशन तो दे दी, लेकिन जॉब में जो बेसिक एलिजिबिलिटी होती है कि a person suppose should be graduate, graduates ही नहीं है, क्यों? क्योंकि लोग इतने पिछड़े हुए हैं, ओबीसीज थी नहीं इतने कि वो ग्रेजुएशन कर पाए, ठीक है ना, उनको ट्वेल्थ के बाद सीट नहीं मिली कॉलेजेस में क्योंकि वहाँ पर रिजर्वेशन थी नहीं। तो इसलिए 2006 में government brought, brought this OBC reservation in higher education also, ठीक है। तो फिर आपको ध्यान क्या रखना है कि 1990 में जो है वो जॉब्स के लिए अनाउंस करी गई थी एंड 2006 में हायर एजुकेशन के लिए। एंड आपको ये ध्यान रखना है कि क्रीमी लेयर का कंसेप्ट एससी और एसटी में नहीं होता है, ओबीसी में होता है क्रीमी लेयर का कंसेप्ट, ठीक है। तो Prelims के लिए आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। एक्चुअली ये चीज़ भी न्यूज़ में थी कि जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, अम, 2018 में, 2018 में सुप्रीम कोर्ट का 5 जज बेंच था जिसने ये कहा था कि एससी एसटी के लिए भी क्रीमी लेयर कंसेप्ट होना चाहिए ताकि जो नीचे वाले जो गरीब एससी एसटी हैं उनको रिजर्वेशन का प्रॉफिट फायदा मिल पाए, ठीक है। लेकिन गवर्नमेंट ने अभी सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जी दायर करी थी, गवर्नमेंट ने कहा कि एक 7 जज बेंच बैठाया जाए ताकि ये जो 5 जज बेंच की वर्डिक्ट थी कि क्रीमी लेयर कंसेप्ट होना चाहिए वो रिव्यू किया जाए। गवर्नमेंट बेसिकली कहना चाहती है कि क्रीमी लेयर का कंसेप्ट एससी एसटी के लिए नहीं आना चाहिए। अच्छा, ये जो जी रोहिणी कमीशन बिठाया गया है, don't confuse it with National Commission for Backward Classes. ये भी एक दो साल पहले न्यूज में था। क्यों? क्योंकि 102nd कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट से इसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल गया। 1993 में जब एनसीबीसी बनाया गया under NCBC Act, so it was a statutory body under Ministry of Social Justice and Empowerment, लेकिन अब ये बन गई है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, ठीक है। तो UPSC पता कंफ्यूज कैसे करेगा, वो ऐसे बोल देगा statement number 1, statement number 1 ये है कि in the year 1993 NCBC was formed by the NCBC Act 1993। Statement बिल्कुल सही है। दूसरी स्टेटमेंट दे देगा कि NCBC is a statutory body, जो कि गलत है, या फिर it is not a constitutional body ऐसा बोल देगा, ठीक है। लेकिन it is now, now it is a constitutional body. तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है। इसके 5 मेंबर्स होते हैं, प्रेसिडेंट अपॉइंट्स देम, ठीक है। सर्विस कंडीशन और टेन्योर वगैरह सब प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं। एंड काम क्या होता है कि ओबीसीज को लेके जो भी कुछ कंप्लेन्ट्स आती हैं, या जैसे मान लो ना, जैसे, अ, National Commission for Schedule Caste है, उसका क्या काम है कि कोई SC, any SC can complain कि मेरे खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, इस तरह की चीज़ें, तो वो कंप्लेन्स देखता है ये एनसीबीसी फॉर ओबीसीज एंड उनके प्रमोशन के लिए, वेलफेयर प्रमोट करने के लिए कुछ मेजर्स सजेस्ट करता है गवर्नमेंट को।
Rule of Law, जैसे न्यूज़ थी कि Supreme Court refuses to entertain plea on improving India's rank on Rule of Law index. ये Rule of Law क्या होता है, ये आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। एनसीईआरटी में इलेवंथ क्लास की एनसीईआरटी में टॉपिक है why do we need a independent judiciary. तो वहां पे दिया है principle of rule of law, all are subjected to the same law. कानून के सामने सब बराबर हैं, सब पे सेम लॉ अप्लाई होता है। हर इंसान के कुछ बेसिक राइट्स हैं, ठीक है। डिस्प्यूट्स को लॉ के हिसाब से सेटल करना चाहिए, ये नहीं कि कौन सी पार्टी स्ट्रॉन्गर है। नॉर्मली ऐसा होता है ना, दो लोगों में डिस्प्यूट हो जाए तो कौन जीतता है, whichever is a stronger party. ऐसा नहीं होना चाहिए। Dispute should be solved on the basis of merit in accordance with the law, ठीक है। ये सब हमें क्यों करना पड़ रहा है, Rule of Law हमें क्यों फॉलो करना चाहिए? इसलिए ताकि डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी रहे, डेमोक्रेसी जो है वो डिक्टेटरशिप में ना बदल जाए। और ऐसा करने के लिए ज़रूरी है कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट रहे, ठीक। एक कंसेप्ट है, समझ लो, काफ़ी फ़ायदा देगा। कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी इससे सॉल्व हो जाते हैं, इसलिए बता रहा हूँ। Rule of man versus rule by law versus rule of law. ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बस ध्यान से सुनना। रूल ऑफ मैन, आदमी का रूल चल रहा है। हम लोग ये समझते हैं डेमोक्रेसी का मतलब होता है कि जनता, ये जनता है, जनता कहती है we elect you to rule us for next five years. जनता कहती है भाई ये जो पर्टिकुलर बंदा है ना, ये बहुत मस्त बंदा है, ये हमारे देश को बढ़िया चलाएगा, तो हमने इसको इलेक्ट कर लिया है, ठीक है नेताजी, आप नेताजी बन गए, अब आप अगले पाँच साल तक हमारे ऊपर राज करो, हम आपकी परफॉर्मेंस जो है वो पाँच साल बाद देख लेंगे। ये आदमी कहता है ठीक है, अगले पाँच साल मैं अपने हिसाब से, अपनी मर्जी के हिसाब से आपको रूल करूंगा, आप मेरी परफॉर्मेंस देखो, मेरा काम देखो, ठीक है। This is what we think as democracy. ऐसा हमें लगता है this is democracy, कि एक अकेला बंदा जो है वो अपनी मर्जी के हिसाब से एक ग्रुप या एक बंदा हमें हमारे पर रूल कर रहा है। But this is actually very dangerous concept, because ये बंदा, इसको जब आपने एब्सोल्यूट पावर दे दी कि तुम रूल करो, तो वो तानाशाह बन सकता है। तो इसको रिस्ट्रिक्ट करने के लिए हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं भाई ऐसा मत करो, देखो कानून के हिसाब से चलो, ठीक है, डिक्टेटरशिप हमें नहीं चाहिए, हमें कानून चाहिए। तो he will say okay, let us bring from rule of man, let us move towards rule by law. Man तो था, मैन यहाँ पे था, अब भी मैन है, मैन के साथ में कानून भी आ गया, हर चीज कानून के हिसाब से होनी चाहिए। तो ये बंदा कहता है ठीक है, मैं अपनी विशेष के हिसाब से नहीं, अपनी विशेष के हिसाब से आपको रूल नहीं करूंगा, मैं कानून के हिसाब से आपके ऊपर रूल करूंगा।
सुनने में कितना अच्छा लग रहा है, ध्यान से पढ़ो। यहाँ पे लिखा है I will use laws to rule you, rule by law. Law की मदद से मैं तुम्हारे ऊपर रूल करूँगा। ये भी गलत है। क्यों? ऐसा करने से law is used as a tool of political power. Politics में बहुत पावर आती है एंड स्पेशली जब आप पीएम वगैरह कुछ बन जाओ तो आपकी पावर बहुत बढ़ जाती है एंड फिर आप अपने हिसाब से पार्लियामेंट में लॉ पास करवाओगे एंड उसकी मदद से जो चाहो वो करोगे। Law becomes a tool of political power. Illegitimate ideas are given legal sanctity. मान लो इस बंदे के दिमाग में एज्यूम कर लो कुछ बायसनेस है या कुछ खराबी है इसके दिमाग में, तो वो जो अपने बेकार के आइडियाज होंगे ना उनको लॉ में कन्वर्ट कर देगा, because he has majority in the parliament. और फिर जब वो लॉ को लॉ में कन्वर्ट कर देगा अपने बेवकूफ़ों ऐसे आइडियाज को, तो फिर उसकी मदद से वो लोगों पे अत्याचार करेगा। Law becomes instrument of oppression. इसका एग्जाम्पल है हमारे पास, जैसे नाजी जर्मनी में और साउथ अफ्रीका में ज्यूज एंड ब्लैक्स के खिलाफ कानून को यूज करके ही डिस्क्रिमिनेट किया गया था। ठीक है, वहाँ पे कानून का ही यूज किया गया था ज्यूज को कंसंट्रेशन कैंप में डालने के लिए, उनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेट करने के लिए। ब्लैक्स के खिलाफ जो अपार्थाइड था वो कानून के अकॉर्डिंग था। तो इसलिए कानून का होना नेसेसरी तो है, अगर कानून नहीं होगा तो ये वाली बात हो जाएगी, फिर तानाशाही वाली बात हो जाएगी फिर। तो कानून का होना जरूरी है लेकिन सफिशिएंट नहीं है। ठीक है, law is necessary but not sufficient. तो पहले मैन आया, मैन के बाद लॉ आया। अब आपको लॉ के अंदर इक्वालिटी एंड लिबर्टी होनी चाहिए, कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स होने चाहिए। Law has some core principles that ensure basic rights and dignity of each individual. यानी कि जो रूलर है ना, ही हैज लिमिटेड पावर। पहले केस में हमने उसको एब्सोल्यूट पावर दे दी, दूसरे में हमने कहा कि sir please act according to the law. कहता है okay I will act according to the law, लेकिन लॉ मैं बनाऊँगा और जो मेरे मन में आए मैं वो लॉ बनाऊँगा, don't question me. Third case में कहा गया कि your you have limited powers, तुम लॉ को किस तरह का लॉ बना सकते हो उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं। हर इंसान की अपनी एक डिग्निटी है, कुछ बेसिक राइट्स हैं, वो वायलेट नहीं होने चाहिए। जब ये थर्ड सिचुएशन क्रिएट होती है, इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगती हैं, उसको कहते हैं Rule of Law. ठीक है, जो चीज़ आपकी यहाँ पे समझाई गई है एनसीईआरटी के अंदर।
अगर आपको कंसेप्ट समझ में आ गया तो Prelims 2018 का क्वेश्चन आप बड़े आराम से कर सकते हो। Which of the following are regarded as the main features of rule of law? Statement 1, limitation of power. Rule of law इसकी बात कर रहे हैं हम, ठीक है। लिमिटेशन ऑफ पावर, बिल्कुल इस बंदे की पावर पे लिमिटेशन है। जो रूल बाय लॉ था इसमें कोई लिमिटेशन नहीं थी, ये जैसा मर्जी कानून बनाए, यहाँ पे लिमिटेशन लग गई, तो Rule of Law का हो गया लिमिटेशन ऑफ पावर। दूसरा इक्वालिटी बिफोर लॉ, यहाँ पे हमने कहा कि ये बंदा अपने आप को सुपीरियर समझता है इन सब लोगों से, I will rule you, नहीं, ये समझता है कि कानून इसके पास है, जो मर्जी करे ये, नहीं, ऐसी बात नहीं है। Rule of Law में everyone is equal before the law, ये कानून जितना आपके और मेरे ऊपर अप्लाई होता है एग्जैक्टली उसी तरह, बिल्कुल उसी तरह ये कानून इसके ऊपर भी अप्लाई होता है, चाहे पीएम हो या सीएम हो, ठीक है। तो इक्वालिटी बिफोर लॉ, सब बराबर है लॉ के सामने। फोर्थ देख लो एक बार, लिबर्टी एंड सिविल राइट्स, जो हमने कहा डिग्निटी और बेसिक राइट्स होने चाहिए। आप किसी इंसान की लिबर्टी और सिविल राइट्स नहीं छीनोगे कानून बना के, that is rule of law, ठीक है। तो वन टू एंड फोर सही है, ऑप्शन नंबर सी सही है। थर्ड पढ़ो एक बार, people's responsibility to the government. People's responsibility to the government, नहीं, ये तो नहीं है Rule of Law, इसका कुछ कंसेप्ट नहीं है इसमें। तो third is wrong, one two and four are correct. अगर आपने ये सारा कंसेप्ट समझ लिया तो आपके लिए ये क्वेश्चन एकदम क्लैरिटी, क्लैरिटी के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ कर सकते हो आप इस क्वेश्चन को। अदरवाइज क्या होगा, तुक्का मारोगे एंड फिर बाद में दोस्तों से डिस्कस करोगे कि कौन सा ऑप्शन होना चाहिए कौन सा नहीं होना चाहिए। तो कंसेप्ट अपने क्लियर रखो। पॉलिटी में अक्सर UPSC ऐसे बेसिक फंडे पूछ लेता है। और मजे की बात ये कि 2018 में ही Rule of Law पे एक और क्वेश्चन आया था, Rule of Law इंडेक्स कौन निकालता है? वो निकालता है वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट। अच्छा, Rule of Law हमने कहाँ से बोरो किया, कौन से कंट्री के, कौन सी कंट्री से हमने बोरो किया ये? ब्रिटेन से, ठीक है। लक्ष्मीकांत में शुरू में दिया ना, शुरू के कुछ चैप्टर में कि कौन कौन से फीचर्स कौन कौन सी कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो किए थे। तो rule of law came from Britain. अगली वीडियो दो तीन दिन में आ जानी चाहिए। जब वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी अपने आप, प्रोवाइडेड आप चैनल को सब्सक्राइब करो एंड बेल आइकन प्रेस करो। Next video most probably international relations पे होगी। Um, दो तीन दिन या हो सकता चार दिन लग जाए, but I will try my best. We will try mainly कि इस महीने जो है, अभी फरवरी चल रहा है, at least two months June and July 2020, दो महीने के करंट अफेयर हम खूब अच्छे से कर लें, फिर मार्च में थोड़ी और स्पीड बढ़ा देंगे। Thank you.